नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस YouTube channel में। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता ही है कि आज भारत वर्सेस पाकिस्तान का मुकाबला था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का। जी हाँ, और जिसमें भारत ने पाकिस्तान को मात दे दी है दोस्तों। जी हाँ, पिछली हार का बदला चुकता हुआ। और दोस्तों, इस जीत का सेहरा सजा है virat Kohli के नाम पे। जी हाँ, हमारे king Kohli, of course king for a reason. दोस्तों, अगर मैच मिस किया है आपने तो जरूर हाईलाइट जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत जबरदस्त इनिंग virat Kohli के बल्ले से आई है। किसी ने ज्यादा साथ नहीं दिया, हार्दिक पांड्या अकेले उनके साथ खड़े रहे, जिन दोनों ने मिलके, virat Kohli और हार्दिक पांड्या ने मिलके 113 रन का एक पार्टनरशिप जड़ दिया दोस्तों, जो कि पाकिस्तान के अगेंस्ट एक रिकॉर्ड है टी ट्वेंटी में भारत की तरफ से। जी हाँ, आज तक भारत की तरफ से पाकिस्तान के अगेंस्ट इतना बड़ा पार्टनरशिप किस कोई भी बल्लेबाज नहीं कर पाया था, जो कि आज virat Kohli और हार्दिक पांड्या ने करके दिखाया। तो दोस्तों, आज का जो मैच रहा उसके सबसे ज्यादा अट्रैक्शन रहे पहली पारी में अर्शदीप सिंह, जिन्होंने गेंदबाजी से 3 विकेट चटके, और दूसरी पारी में ऑफकोर्स king kohli जो 82 रन बना के नॉट आउट रहे दोस्तों, जिसमें 6 चौके और 4 छक्के शामिल थे। और दोस्तों, अगर मैच मिस किया है तो जरूर मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करूंगा, मैच जरूर देखें, हाईलाइट जरूर देखें, क्योंकि लास्ट बॉल तक गया है दोस्तों, मैच लास्ट बॉल तक गया है, जिसमें लास्ट ओवर में हमें 16 रन चाहिए थे। और, और अगर आपने देखा नहीं है तो 2 विकेट भी गिरी है भारत की, हार्दिक पांड्या और दिनेश कार्तिक दोनों को भारत ने आउट हो गए भारत की तरफ से, फिर भी भारत ने मैच जीता है सिर्फ king kohli की बदौलत और मोहम्मद नवाज की बदौलत, जिन्होंने एक वाइड और एक नो बॉल की सौगात भारत को दी, और उसकी वजह से ही थोड़ा प्रेशर भारतीय बैट्समैन से कम हो गया लास्ट ओवर में। तो दोस्तों, पहली बैटिंग करते हुए पाकिस्तान ने 159 रन बनाए थे। उनकी शुरुआत अच्छी नहीं रही थी दोस्तों। हर्ष, अर्शदीप सिंह ने लगातार 2 विकेट चटका दी थी दो ओवर में, पहले दो ओवर में उन्होंने अपनी लगातार दोनों ओपनर बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान को वापस भेज दिया। फिर भी उसके बाद shan masood और इफ्तिकार अहमद, जिन्होंने दोनों ने हाफ सेंचुरीज लगाई दोस्तों, उन्होंने पारी को संभाला और पाकिस्तान को एक अच्छे टाइट स्कोर तक, मतलब 159 तक पारी को ले गए। तो उसके बाद भारतीय टीम बैटिंग को उतरी दोस्तों, और ऑफकोर्स हमेशा का रोना ओपनिंग पार्टनरशिप का पाकिस्तान के अगेंस्ट जो होता है, klrahul 4 रन बनाकर आउट हो गए, रोहित शर्मा भी 4 रन से ज्यादा बना नहीं पाए। तो ये दोनों भी जल्दी पैवेलियन में लौट गए दोस्तों और बहुत स्लो खेल रहे थे, उनका इंटेंशन नहीं दिख रहा था साहब, सिर्फ डिफेंसिव खेलने वो जा रहे थे और उसकी बदौलत दोनों ने अपना विकेट गंवाया। उसके बाद आए दोस्तों king kohli। king kohli के साथ बाद में SuryakumarYadav ने थोड़ी सी साथ जरूर दिया, टच में नजर आए, 10 गेंदों में 15 रन बनाकर वो भी आउट हो गए। तो king kohli के बाद और इनके बाद अक्षर पटेल को आज थोड़ा सा ऊपर भेजा गया दोस्तों, दिनेश कार्तिक हार्दिक पांड्या से ऊपर, पर वो भी सिर्फ 2 रन का योगदान दे पाए, जबकि 34 रन पर भारत 4 आउट हो गया था। और उसके बाद देखा जाए तो हार्दिक पांड्या और virat Kohli ने जो मैंने बोला 113 रन का एक अच्छा पार्टनरशिप लगाया। और उसके बाद जो लास्ट ओवर था दोस्तों, लास्ट ओवर में हमें 16 रन चाहिए थे और हार्दिक पांड्या पहली गेंद पे आउट हो गए, जिन्होंने 37 बॉल में 40 रन बनाए। उन्होंने स्टार्ट तो अच्छा किया था दोस्तों, पर बाद में जो है हार्दिक पांड्या अपने रंग में नजर नहीं आए, वो ज़्यादा रन नहीं बटोर पाए। तो स्ट्राइक रेट एक प्रॉब्लम रहा, बट ऑफकोर्स साझेदारी की ज़रूरत थी जो उन्होंने निभाई विराट कोहली के साथ, और जो मैन ऑफ द मैच बने। और मैं कहूँगा विराट कोहली के लाइफ की सबसे बेहतर पारियों में से एक पारी रहेगी है। उन्होंने 53 बॉल में 82 रन नॉट आउट बनाए और भारत को विजय दिलाई। एक टिपिकल भारत पाकिस्तान का मैच देखने मिला दोस्तों, जिसमें स्टेडियम में एक लाख के करीब प्रेक्षक जो मौजूद थे और काफ़ी बेहतरीन नज़ारा देखने लायक था दोस्तों। तो अभी अगर थोड़ा सा एनालिसिस किया जाए दोस्तों बॉलिंग लाइनअप पे, तो बॉलिंग लाइनअप ने अच्छा काम किया आज फिर भी, और 10-15 रन कम बनने चाहिए थे क्योंकि दो या तीन विकेट जल्दी चटका लिए थे भारतीय गेंदबाजों ने, और बाद में थोड़ा सा पकड़ ढीली हो गई, उसकी वजह से 159 का एक अच्छा स्कोर पाकिस्तान खड़ा कर पाई। और अगर बैटिंग की बात की जाए तो फिर से रोहित शर्मा, केएल राहुल, सूर्य कुमार यादव भी आज नहीं चले, दिनेश कार्तिक भी कुछ ज़्यादा नहीं कर पाए, उनको भले ही एक दो गेंदें ही मिली बट कुछ नहीं कर पाए। तो दोस्तों कब तक विराट कोहली अपने कंधे पे भारतीय टीम को लेके चलने वाले हैं, पर बाकी के भी बल्लेबाजों से साथ मिलना तो चाहिए, जो कि आज की मैच में तो नजर नहीं आया। हार्दिक पांड्या और विराट कोहली छोड़ के किसी ने भी एक अच्छा परफॉर्मेंस करके जिम्मेदारी लेके खेलने का सोचा ही नहीं। अगर मैं सबसे ज़्यादा नाराज तो केएल राहुल और रोहित शर्मा से हूँ, जिन्हों जिनका इंटेंट ही सही नहीं था। shaheen afridi और नवाज के खिलाफ टेस्ट मैच खेल रहे थे दोस्तों, तो देखा जाए तो ये इंटेंट सही नहीं है। सिर्फ आप अगर किसी एज कंपेयर इंडिया से कंपेयर जो वीक टीम है, नीदरलैंड है, स्कॉटलैंड है, बांग्लादेश, इनके खिलाफ ही रन बनाओगे तो कोई फायदा नहीं है। केएल राहुल के लिए मेरी सलाह रहेगी थोड़ा सा इंटेंट बदले और अच्छे रन जरूर बनाए। फॉर्म में भी है तो उन्होंने जिम्मेदारी उठानी चाहिए। रोहित शर्मा से वही दोस्तों पाँच या छह मैच में एक या दो बारी खेलेंगे, that is not a good captain for India. So ज़रूर आशा करता हूँ अगले मैचेस में वो अपना परफॉर्मेंस सुधारेंगे और थोड़ा सा जो है सपोर्ट राहुल और सूर्य कुमार यादव को जरूर प्रदान करेंगे। तो आशा करते हैं दोस्तों अगली मैच ही अच्छी जाए और भारत अच्छे से इस वर्ल्ड कप में परफॉर्म करे और शायद से वर्ल्ड कप जीत भी जाए। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।